हेलो नमस्कार साथियों स्वागत करता हूं मैं आपका अपने चैनल मैट्स ट्रिक्स पर तो दोस्तों आज मैं आपके लिए लेकर आया हूं कि आप कैसे किसी भी नंबर के फैक्टर्स बना सकते हैं या फिर उसका फैक्टराइजेशन कर सकते हैं देखने में आपको बहुत ही चोटा एक टॉपिक लगता है और आसान लगता है बट कई बार इससे ऐसे कोशन आ जाते हैं कि बच्चा वो कोशन एक्जाम में गल्द करता है तो इसलिए मैं आपके लिए आज टोपिक लेका आया हूं जिसमें आपको बिलकुल आसान तरीके से कैसे आप किसी नंबर के फ factorization कर सकते हैं factorization यानि गुड़न खंड कैसे बना सकते हैं अब बात आती है factorization क्या होता आपका factors बनाना जैसे मान लो आपके सामने number 1 36 अब 36 के factorization की बात करूं तो हमारा simple method है जो आप जानते है सबसे पहले 36 आ गया इसको हम क्या करते हैं सबसे smallest number से क्या करते हैं divide one को में account निकलते हैं क्योंकि one से हर एक number divide हो जाता है हम start करते हैं two से तो two से मैं इसको divide करूं तो मेरा आ गया 18 अब अब तब तक इसको two से divide करोगे जब तक यह two से divide होना अब आप देख सकते हैं जो 18 है यह भी हमारा two से divide हो रहा है तो यहां क्या आगया nine अब nine की बात करूं तो two से divide नहीं होगा तो अब मैं किस की तरफ चलूंगा three की तरफ three से अगर मैं करता हूं तो यह divide हो रहा है फिर एक बार three से तो यह जो है यह इसके factor निकल के आगए यानि 36 के factor की बात करूं तो two into two into में three into three जिसको हम क्या बोल देते हैं गुणनखंड अब गुणनखंड क्या होते हैं किसी भी संख्या का जो गुणनखंड होते है या फिर जो उसके factors होते हैं या तो वह संख्या खुद होगी अगर उसको आप एक से multiply कर दो तो वह खुद होगी तो या तो खुद से होगी या उस नंबर से छोटा तो जैसे अगर two की बात करो तो 18 into two ये भी आपका 36 होगा तो मुणनखंड आपके क्या होते हैं किसी भी नंबर को जब एक से multiply करो या तो खुद नंबर या फिर उससे छोटी संख्या है जो उस नंबर को divide कर दिये अब आ अब बात करो 36 के factors की तो क्या बनगे अब जितने भी आपके two आ जाएंगे वह आप two की power में लिख देते हैं two का square into three का square तो ये आपका answer आ जाता है जब भी आपको 36 factors निकाल लिए अब बात आती है 36 के कुल कितने factors हैं अब बात करूं 36 की one से भी divide हो रहा है two से भी हो रहा है हमारा three से हो रहा है four से भी हो रहा है five से नहीं होता किस से होता है और six से seven से नहीं होता eight से नहीं होता आपका nine से हो जाते है इसके बाद 12 से हो जाते है आगे बात करूं तो 12 के अलावा आपका किसी से डिवाइड नहीं होगा इसके लावे खुद 36 36 से डिवाइड होगा तो इसके फैक्टर क्या क्या आगे हमारे 1 2 3 4 6 9 12 और एक 36 यानि 8 फैक्टर्स आपके निकल आए किसके 36 के इनी नंबर से 36 क्या होगा डिवाइड होगा हमारे ठीक है स्टूडेंट तो यह चीज आपको समझ में आगी चलिए एक दो और एक्जामपल लेता हूं अब मैं अब मैं एक बड़ा नंबर ले लूँ जैसे 294 ले लिया मैंने अब इसके फैक्टर्स की बात करूं तो फिर से आपको वही प्रोसेस अपना रखना है 294 लेंगे सबसे पहले किससे बताया था मैंने तू से डिवाइड कर देंगे आप अब आम आज को पता कैसे चलेगा यह ट्रिक भी मैं आपको बता दूँ कि यह नंबर हमारा टू से डिवाइड होगा या नहीं तो टू से सिर्फ वही नंबज डिवाइड होगा जिसके last में आपका क्या हो even नंबर हो या फिर जीरो आपका जीस भी नंबर के last में आपको य हमेशा तू से डिवाइड होगा तो यह चीज आप ध्यान रखना अब बात करूं मैं फाइब से यह होगा आपका नंबर विल डिवाइड बाए डिवीजिबल बाए तू तो यह चीज आप नोट कर सकते हैं यह किसी भी नंबर के एंड में आपको तू फॉर सिक्सेट जिरो म होगा अब बात करता हूं मैं फाइब से डिवाइड की तो जिस भी नंबर के एंड में आपको जीरो या फिर फाइव मिल जाए सिर्फ वही नंबर आपका क्या होगा फाइव से प्रॉपरली डिवाइड होगा नंबर विल डिवीजिबल बाए फाइव यह चीज आपको ध् आती है यह होगा आपका नंबर एंडिंग जिस भी नंबर के एंड में जीरो या फाइव हो चैक इतना इपड़ा नंबर हो मानलों यह लिख लिए फाइव से वन टू नाइन फाइव जीरो फाइव अब आप से पूछ ले एक्जाम में कि यह फाइव से डिवाइड होगा तो आपको बिल्कुल भी इसको डिवाइड करने की जूट नहीं है लास्ट में आप देखें कि जीरो है या फाइव है फाइव से डिवाइड होगा ठीक है स्टूडेंट्स तो यह चीज आपको समझ आई होगी अब एक दो और चीज़ें बता देता हूं बात करो अगर मैं अगर किसी नंबर के एंड में नंबर एंडिंग 0 अगर किसी नंबर के एंड में आपका 0 आ रहा है चिर्फ वही नंबर आपका क्या होगा 10 से डिवाइड होगा तो ये चीज़ आपको दियान रखनी है एक्जामपल ले लेता हूं फिर से 79075670 ये दे दिया पूछ ले 10 से डिवाइड होगा या नहीं होगा लास्ट में कहा है 0 तो 10 से डिवाइड होगा तो ये चीज़ आपको समझ आई होगी अब मैं पूछ ले ये नंबर मेरा 2 से या 5 से डिवाइड होगा या नहीं अब 5 का मैंने आपको बताया था एंड में 0 हो या 5 हो तो वो 5 से डिवाइड होगा बात करो 2 से तो 2 से भी आप देख सकते हैं जिस नंबर के एंड में ये आए वो क्या होता है आपका 2 से डिवाइड हो जाते है तो यह कुछ छोटी छोटी चीज़े है जो आपको ध्यान रखने की जूरत है चले आगे चलते हैं अब बात करो 294 के फैक्टर्स की तो अगर इसके आप फैक्टर बनाएं तो क्या बन जाएंगे आपके 2 से डिवाइड करो तो 147 अब देख सकते हैं लास्ट में 7 आ गया यानि एक और नमबर आ गया तो यह 2 से डिवाइड नहीं होगा 2 से सिर्फ y नमबर डिवाइड होंगे दा नमबर एंडिंग विद इवन नमबर विल बी डिविजिबल बाई 2 जिस नमबर के एंड में आपका इवन नमबर आ रहा हूँ सिर्फ वही नमबर आपका क्या होगा 2 से डिवाइड होगा अब 7 आ गया तो आपको 2 से चेक करने की जूट नहीं है इसको 2 से डिवाइड नहीं होगा चाहो तो आप करके देख सकूँ तो 2 से गरू 2,7 जा 14 2,3 जा 6 और एक बची गया आपका तो 2 से नहीं हो रहा चलो अगर मैं 3 की तरफ तो 3,4 जा 12 और 3,9 जा 27 3 से आपका डिवाइड हो गया अब मेरा 3 से 49 नहीं जा सकता 4 से भी नहीं जाएगा क्योंकि 4 से भी वही नमबर डिवाइड होते है जिनके जो क्या हो इवन नमबर हो या फिर 0 हो जिसके लास्ट में 5 से आपका हो नहीं सकता क्योंकि 5 से सिर्फ वही नमबर डिवाइड होते है जिसके एंड में क्या हो 0 या 5 6 से भी नहीं होगा आपका इसको 68 जा 48 यह 49 है तो यह किस से डिवाइड होगा 7 से क्या निकल के आ गया यहां पर तो इसके फैक्टर्स की बात करूं क्या बन रहे है टू इंटू 3 इंटू 7 का स्क्वेर जैसे मैंने बताया था जितने भी नंबर रिपीट हो जाए उसको पावन में लिख देते हैं तो ऐ कैसे आपके आया है फैक्टराइजेशन कर सकते हैं किसी भी नंबर का अब एक बड़ा नंबर अगर मैं लों 1569 1569 इसके मैं आपसे फैक्टर्स पूछू तो कैसे निकालेंगे सबसे पहले मैंने देखा एंड में क्या आ रहा है और नंबर तो टू से तो डिवाइड होगा नहीं मैं जाओंगा 3 की तरफ 3 5 जा 15 3 2 जा 6 3 3 जा 9 अब दुबारा अगर 3 से ट्राइग करूं 3 1 जा 3 बचिगा 22 तो यह 3 से मेरा नहीं जा रहा यहां पर नहीं जा रहा 4 से भी नहीं जाएगा लास्ट में एवन नंबर है आपका अब अगर 5 से ट्राइग करूं 5 से भी नहीं जाएगा क्योंकि लास्ट में 0 या 5 नहीं है 6 से भी नहीं जाएगा मेरा यह 7 से अगर मैं ट आपके नबर ने जा सकता। बात करो nine की। तो nine से अगर मैं करो तो nine से भी मेरा यह नहीं जाएगा। mammothya पयाहं जाएगा क्योंकि last में झीड़ो नहीं है तो इस हिसाब से आप च्छक कर सकते हैं 11 से याइप नहीं जा रहा मेरा यह 12 से भी नहीं जा रहा तो ये आपका हो गया 13 से अगर चेक करूँ तो 13 से भी नहीं हो रहा 14, 15 15 क्या हो गया 5 और 3 का फैक्टरी तो है 15 के जो 5 और 3 से नहीं हो रहा तो 15 से कैसे हो जाएगा चलूँ अगर 17 की तरफ तो 17 से भी नहीं जा रहा तो आप देख सकते हैं कि ये नमबर जो है आपका किसी नमबर से डिवाइड होता मैं को दिखने रहा तो ये नमबर क्या होगा आपके प्राइम नमबर होगा 5,2,3 तो इसके फैक्टर एंड में क्या बन जाएंगी 5,2,3 इंटू 3 तो जहां तक आपका डिवाइड होगा वहीं तक आपको सिर्फ डिवाइड करने जब आगे आपका किस से डिवाइड ही नहीं हो रहा तो आप इसमें कुछ नहीं कर सकते ठीक है फ्रेंट्स आई होप यह चीज समझाई होगी आपको चलिए आगे चलते हैं अब एक नमबर मेरे पास आगया 10680 इसके मेरे को फैक्टर्स बताओ तो आपको एक बड़े खुद ट्राई करें दोस्तों वीडियो अच्छी लग रही होते हैं फटाफट से इसे लाइक हो शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ ताकि वो भी इस चीज को सीख सकें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो इसे सब्सक्राइब कर दें फटाफट और बैल आइकन को प्रेस कर दें तकि जो भी हमारी लेटेस्ट क्लास आए उसकी अफडेट आपको मिलती रही इसके लिए आप हमारे टेलिग्राम चैनल को भी जोइन कर सकते हैं जिस पिर टू से चला गया, जब तक मेरा जीरो रहेगा, एंड में 2 से डिवाइड होता रहेगा, अब आ गया 5, यह तो यह 3 से डिवाइड होगा, यह फिर 5 से डिवाइड होगा, 2 से अब हो निसकता, अगर 3 की बात करूँ, तो मेरा कितना आ रहे, 3, 4 जा 12, 3, 4 जा 12, 3, 5 जा 15, अ अब अगर 3 से मैं इसको करना चाहूं, तो अब मेरा 3 से नहीं जा रहा, तो मेरा किस से जाएगा, 5 से, कितना आ गया, 89, अब यह 5 से भी नहीं जा सकता है, आपका 89, तो 89 की अगर मैं बात करूँ, तो 89 क्या होता है मेरा एक? Prime नमबर होता है, अगर अब ध्यान से देखें तो, क्या होता है मेरा? Prime नमबर. यहीं तक आपके factor बनेंगे, क्या मेरा answer आ गया, 2 कितने है, 3, तो 2 की power, 3, into 3, into 5, into 89, तो यह इस question का आपका answer निकल के आ गया, ठीक है फ्रेंट्स तो आई होप यहां तक आपको समझ आ गया होगा चलिए एक और चीज सिखा देता हूं आप से कई बार पूछ लेता है टोटल नंबर ओफ एक्टर्स बताओ जो पहले चीज मैंने आपको सिखाई थी वह तो क्या थी जितनी संख्याओं से डिवाइड हो र थड़ बता देता हूं जो भी यह आपकी पावर है इनसे आपको एक इंक्रीज करके लिखनी है जैसा थ्री है तो लिखूंगा फॉर तीनों की क्या है वन वन तो तो तीनों का क्या लिख दूंगा टू टू यह मेरा कितना आ गया थर्टी टू तो टो टोटल नंबर ओफ ए करस्द कर दिया आइभन आपको शेशन पसंद आया होगा अगर पसंद आया हो तो इसल्व और कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिये तो इससे के साथ धन्यवाद दोस्तों आगे आपके लिए सेस्टेशन लाते रहेंगे धन्यवाद दोस्तो परूIFA